आज हम बनाएंगे एकदम Restaurant Style Dal Tadka और उतना ही टेस्टी jeera rice. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो चलिए इसे कैसे बनाते वो हम सीखते हैं। dal tadka बनाने के लिए सबसे पहले हम दाल को उबाल लेते। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी भरकर तुअर की दाल लिए। इसे एक घंटा पहले ही भिगने के लिए रखा था। इसे डालेंगे हम कुकर के अंदर। आधा कटोरी मूंग की दाल, इसे मैंने आधा घंटे पहले ही भिगने के लिए रखा था। इसके बाद मसूर की दाल, इसे भी मैंने आधा घंटे पहले भिगने के लिए रखा था। अभी हम इसमें डालेंगे दो ग्लास पानी, हल्दी पाउडर आधा चम्मच, देसी घी एक चम्मच, नमक एक चम्मच। तो दाल को हम कुकर में तीन सीटी होने तक उबाल लेते, क्योंकि दाल को हमने पहले ही भिगने के लिए रखा था तो इसलिए ये जल्दी पक जाएगी। कुकर का ढक्कन बंद कर लेते और इसे हम तीन सीटी होने तक पका लेते। दाल पकती है तब तक हम चावल को उबाल लेते। तो यहाँ पर मैंने तीन तेज पत्ता लिए, बड़ी इलायची एक, लवंग तीन से चार, काली मिरी तीन से चार, छोटी इलायची दो, दालचीनी के दो टुकड़े। इसे हम डालते हैं पानी के अंदर। इससे स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा राइस का। नमक डालेंगे हम दो चम्मच। गैस को मैंने हाई फ्लेम पर रखा है। तेल डालेंगे हम एक बड़ा चम्मच। तेल डालने से चावल बहुत ही अच्छे से एकदम सॉफ्ट बनते। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा कटोरी भरकर बासमती चावल लिया है। इसे मैंने एक घंटा पहले ही भिगने के लिए रखा था। तो पूरे चावल हम डालते पानी के अंदर। गैस को मैंने हाई फ्लेम पर ही रखा है और हाई फ्लेम पर हम चावल को उबाल लेते हैं। हल्के हाथ से हम इसे मिक्स करेंगे। पाँच मिनट के बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नींबू का रस। नींबू का रस डालने से चावल का कलर एकदम सफ़ेद आता है और ये एकदम खिले खिले पकते हैं। तो अभी हम इसे अच्छे से उबाल लेते हैं। चावल पके हैं नहीं हम चेक कर कर देखते हैं। चावल अच्छे से पक चुके हैं। तो अभी हम गैस बंद कर लेते हैं और इसे छान लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक छन्नी लिए, इसमें डालते हम चावल और जो खड़ा मसाला है उसे हम हटा लेते हैं। चावल जल्दी ठंडे होने के लिए इसे हम एक परात में निकाल लेते हैं।
और जो बचे हुए खड़ा मसाला है उसे भी हम हटा लेते हैं। दाल पकी या नहीं हम चेक कर कर देखते हैं। दाल भी अच्छे से पक चुकी है तो अभी हम इसे तड़का लगा लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ली है, इसमें डालते हम दो चम्मच देसी घी। आप सिर्फ तेल में भी दाल को बना सकते हैं या फिर तेल घी दोनों मिक्स कर कर भी दाल बना सकते हैं। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है, गैस को करेंगे धीमी आंच पर। इसमें डालेंगे दो तेज पत्ता, चुटकी भर हींग, जीरा एक चम्मच। कुछ सेकंड के लिए इसे हम भून लेते हैं। इसके बाद डालेंगे तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ लहसुन एक बड़ा चम्मच, बारीक कटा हुआ अदरक एक बड़ा चम्मच। इसे दो से तीन मिनट तक भून लेते। इसके बाद इसमें डालेंगे बड़ा साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को हम कच्चापन जाने तक भून लेते हैं। प्याज का कच्चापन पूरी तरह से निकल चुका है। इसमें डालेंगे बड़ा साइज़ का बारीक कटा हुआ टमाटर। इसके बाद नमक डालेंगे हम। तो नमक अभी ध्यान से ही डालेंगे क्योंकि हमने दाल पकते टाइम भी नमक डाला था। मिर्च पाउडर एक चम्मच। मिर्च पाउडर आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के अनुसार। धना पाउडर एक चम्मच। इससे dal tadka का स्वाद और भी बढ़ेगा। गैस को मैंने धीमी आंच पर ही रखा है ताकि मसाले जल न जाए। इसे कुछ सेकंड के लिए मिक्स करते पानी डालेंगे हम एक से दो चम्मच ताकि मसाला जल न जाएगा। तो हम इसे अच्छे से भून लेते। ढक्कन रखकर इसे और दो से तीन मिनट तक पका लेते। तीन मिनट हो चुके, मसाले अच्छे से भून चुके, खुशबू भी बहुत बढ़िया से आ रही है और इसमें तेल छूटना भी शुरू हो चुका है। तो अभी हम इसमें डालेंगे पकी हुई दाल। तो अभी गैस को करेंगे हम हाई फ्लेम पर, अच्छे से मिक्स करेंगे। दाल थोड़ी सी गाढ़ी है तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूंगी। ज़्यादा पतला भी मत बनाइए और ना ज़्यादा गाढ़ा, इस तरह से दाल बनाइए। तो ये देखिए इस तरह से दाल बन चुकी है।
अभी हम इसमें डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो इसे हाई फ्लेम पर एक उबाल आने देते। अगर आपको गरम मसाला पसंद हो तो आप डाल सकते हैं। अभी हम दाल के लिए तड़का बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है, इसमें डालते एक बड़ा चम्मच देसी घी। घी अच्छे से गर्म हो चुका है, गैस को करेंगे धीमी आंच पर। इसमें डालेंगे एक चुटकी भर हींग, तीन से चार सूखी लाल मिर्च, इसे मिला लेते। इसके बाद डालेंगे एक बड़ा चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर। इससे dal tadka का कलर बहुत ही सुंदर आएगा। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अभी गैस बंद कर लेते और इसमें डालते एक चम्मच पानी ताकि ये मसाला जल न जाए। तो ये तड़का हम डालेंगे दाल के ऊपर। वाव, एकदम मस्त हमारी दाल बन के तैयार हो चुकी है, एकदम Restaurant Style. तो इसे हम अच्छे से उबाल आने देते हैं। ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। अच्छे से उबाल आने के बाद हम गैस को बंद कर लेते हैं। तो दाल हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। तो अभी हम jeera rice बना लेते हैं। jeera rice बनाने के लिए गैस के ऊपर मैंने एक पतीला रखा है। इसमें डालेंगे हम एक बड़ा चम्मच घी। आप घी, तेल कुछ भी डाल सकते हैं। गैस को हम धीमी आंच पर करेंगे। घी अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अभी हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच जीरा। तो jeera rice बना रहे हैं तो जीरा थोड़ा सा ज़्यादा ही डालिए। जीरा अच्छे से गर्म हो चुका है। तो इसमें डालेंगे हम चावल। चावल हमारे अच्छे से ठंडे हो चुके हैं और एकदम खुले खुले बन चुके। पूरे चावल मैंने पतीले के अंदर डाल दिए। इसमें नमक डालेंगे आधा चम्मच। तो अभी नमक हम ध्यान से डालेंगे। इसके बाद बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो इसे हम एकदम हल्के चम्मच से मिक्स करेंगे ताकि ये चावल टूटे ना। गैस को हम धीमी आंच पर ही रखेंगे और चावल को हम दो से तीन मिनट तक लगातार चलाते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे। तो हमारा ये jeera rice खाने के लिए रेडी हो चुका है और दाल भी हमारी बन चुकी है। तो दोस्तों, आपको मेरा आज की वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आए तो इसे ज़रूर लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो हमारा jeera rice खाने के लिए रेडी हो चुका है। अभी मैं गैस बंद कर लेती हूँ। धन्यवाद।